दोस्तों, पिछली बार जब भारत की तरफ से कई बिलियन डॉलर के एयरक्राफ्ट को खरीदने को लेकर MMRCA टेंडर को जारी किया गया था, तब बोइंग कंपनी के द्वारा इस टेंडर को जीतने के लिए अपने F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों का ऑफर भारत के सामने रखा गया था। पर दोस्तों एफ ए एटीन एयरक्राफ्ट इतना कैपेबल नहीं था कि इंडियन एयरफोर्स के इस टेंडर को जीत सके और पिछले बार मिले झटके के बाद बोइंग कंपनी की तरफ से किसी भी तरीके से रिस्क ना उठाते हुए और एक एयरक्राफ्ट का ऑफर मतलब F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों का ऑफर भारत के सामने रखा गया है। पर कुछ समय पहले खबरों में दावा किया गया कि बोइंग कंपनी के द्वारा आने वाले कुछ सालों के अंदर अपने F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन फैसिलिटी को संपूर्ण रूप से क्लोज कर दिया जाएगा और शायद बोइंग कंपनी के द्वारा इंडियन एयरफोर्स के इस बार के जो टेंडर है मतलब 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर से अपने F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों का विड्रॉल कर लिया जाए और केवल मात्र एफ फिफ्टीन ई एक्स एयरक्राफ्टों के सहारे ही बोइंग कंपनी इस टेंडर को जीतने को लेकर आगे बढ़े। पर दोस्तों, अब रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि बोइंग किसी भी तरीके से इंडियन एयरफोर्स के इस टेंडर को लेकर रिस्क लेना नहीं चाहता है और इन कारणों के वजह से एक एयरक्राफ्ट नहीं बल्कि दो दो एयरक्राफ्टों के साथ ही बोइंग कंपनी आगे बढ़ेगा। मतलब इंडियन एयरफोर्स के इस मेगा टेंडर में बोइंग कंपनी के एफ फिफ्टीन ई एक्स जैसे बड़े आकार के एयरक्राफ्ट तो रहेगा ही, साथ में एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट जैसे छोटे आकार के या फिर कह तो मीडियम आकार के एयरक्राफ्ट भी रहेगा। बेसिकली दोस्तों, देखा जाए तो पिछले बार के टेंडर में ही अमेरिकी गवर्नमेंट की तरफ से बोइंग कंपनी को एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट का भारत को ऑफर करने को लेकर अनुमति दे दिया गया था। पर इस अनुमति से बोइंग कंपनी को किसी भी तरीके का कोई फायदा नहीं हुआ और रिपोर्ट में दावा किया जाता है कि बोइंग कंपनी के F A eighteen super hornet aircraft असल में इंडियन एयरफोर्स के टेक्निकल राउंड तक को क्लियर नहीं कर सका। टेक्निकल राउंड को केवल मात्र दो ही एयरक्राफ्टों के द्वारा पूरा किया गया था और उनमें एक है फ्रांस के डसॉल्ट एविएशन के तरफ से निर्माण किया हुआ राफेल एयरक्राफ्ट, जबकि दूसरा है यूरोपियन कंसोर्शियम के तरफ से निर्माण किया हुआ यूरोफाइटर टाइफून। और कुछ ही समय पहले मतलब साल 2021 में बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के तरफ से बोइंग कंपनी को F fifteen E X Eagle two एयरक्राफ्टों को भी भारत को ऑफर करने को लेकर अनुमति दे दिया गया, जिसके बाद माना जा रहा था कि शायद Boeing company F eighteen super hornet एयरक्राफ्टों को संपूर्ण रूप से स्टैंडर्ड से विड्रॉल कर ले और एक ही एयरक्राफ्ट के साथ ही आगे बढ़े, क्योंकि पिछले बार एफ एटीन सुपर हॉर्नेट एयरक्राफ्टों का परफॉर्मेंस इस टेंडर में ज्यादा कुछ अच्छा नहीं था और पिछले बार से अब तक इन एयरक्राफ्टों में ज्यादा कुछ बदलाव भी नहीं किया गया। वहीं पे दोस्तों, पिछले बार के टेंडर में लॉकहीड मार्टिन कंपनी की तरफ से अपने एफ सिक्सटीन ब्लॉक सेवेंटी सेवेंटी टू एयरक्राफ्टों का ऑफर भारत के सामने रखा गया था और ये एयरक्राफ्ट भी कुछ खास जलवा नहीं दिखा पाया और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जाता है कि इन एयरक्राफ्टों के भी टेक्निकल राउंड में परफॉर्मेंस काफी खराब था। हालांकि लॉकहीड मार्टिन की तरफ से अभी भी उन्हीं एयरक्राफ्टों को लेकर आगे बढ़ा जा रहा है, लेकिन इस बार एयरक्राफ्टों को थोड़ा अपग्रेड किया गया है और नए एयरक्राफ्ट के रूप में एफ ट्वेंटी वन एयरक्राफ्टों का ऑफर करने का बात कहा जा रहा है। हालांकि दोस्तों, अगर लॉकहीड मार्टिन के एफ ट्वेंटी वन एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो कुछ और नहीं बल्कि एफ सिक्सटीन एयरक्राफ्टों के ही एक रिफर्निश वर्जन है, जिन कारणों की वजह से अमेरिका को यह भरोसा नहीं हो पा रहा है कि लॉकहीड मार्टिन के एयरक्राफ्टों को लेकर भारत के टेंडर में किसी भी तरीके से कोई नया पॉजिटिविटी मिलेगा। मतलब संपूर्ण जो दारोमदार है वो अमेरिका के बोइंग कंपनी के ऊपर ही है और शायद इन्हीं कारणों की वजह से बोइंग कंपनी एक एयरक्राफ्टों के साथ इस टेंडर में नहीं उतरना चाहता है। हालांकि दोस्तों, एफ एटीन सुपर हॉर्नेट एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो ये जो एयरक्राफ्ट था ये इंडियन नेवी के भी एयरक्राफ्टों के टेंडर में हार चुका है। राफेल एयरक्राफ्टों के द्वारा एक बार नहीं बल्कि दो दो बार इन एयरक्राफ्टों को हराया जा चुका है, जिन कारणों की वजह से बोइंग कंपनी को एटलीस्ट ये महसूस हो चुका है कि राफेल एयरक्राफ्टों को इंडियन एयरफोर्स के टेंडर में एफ़ एटीन सुपर हॉर्नेट एयरक्राफ्टों के द्वारा हरा पाना लगभग लगभग नामुमकिन है। जबकि वहीं पे F eighteen super hornet एयरक्राफ्टों के साथ जो F fifteen E X Eagle two एयरक्राफ्टों का ऑफर किया गया है, बेसिकली ये क्लासिक एफ़ फिफ्टीन एयरक्राफ्टों के ही डिज़ाइन के बेस पे है, लेकिन अमेरिकी कंपनी बोइंग का दावा ये है कि इन एयरक्राफ्टों में कई तरीके के बदलाव किया गया है और एयरक्राफ्टों में कई सारे आधुनिक फीचर्स को जोड़ते हुए इसे एक 4.5 जनरेशन के एयरक्राफ्टों में तब्दील किया गया है। पर दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को लेकर लगातार मीडिया में कई तरीके के अलग अलग खबर आ रहा है, जिनमें इन एयरक्राफ्टों के ओवरऑल कॉस्ट और ओवरऑल जो पर आवर फ्लाइंग कॉस्ट है वो भी काफ़ी अधिक होने के कारण एक तरीके से अमेरिका के द्वारा भी इन एयरक्राफ्टों को उतना खास पसंद नहीं किया जा रहा है। हालाँकि दोस्तों, अगर इंडियन एयरफोर्स के इस टेंडर में देखा जाए तो अमेरिका के द्वारा टोटल तीन एयरक्राफ्टों का ऑफर यहाँ पे भारत के सामने रखा गया है और तीनों एयरक्राफ्टों को ही अगर देखा जाए तो ये अलग अलग कैटेगरी में आता है। एफ़ फिफ्टीन ई एक्स एयरक्राफ्टों को दो इंजन वाले हैवी वेट कैटेगरी के एयरक्राफ्ट के रूप में देखा जाता है, जबकि F eighteen super hornet aircraft दो इंजन वाले मीडियम वेट कैटेगरी का एयरक्राफ्ट है। और एफ़ सिक्सटीन असल में यहाँ पे एक सिंगल इंजन के मीडियम वेट कैटेगरी के एयरक्राफ्टों में आता है, जिन कारणों के वजह से अगर भारत की तरफ़ से अपने 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर के अंतर्गत किसी भी तरीके के एयरक्राफ्टों के तहत आगे बढ़ने का सोच विचार रखा जाता है तो नो डाउट यहाँ पे ऑप्शन के रूप में अमेरिका का कोई ना कोई एयरक्राफ्ट तो अवश्य होगा। हालाँकि इस टेंडर में और करीबन पाँच एयरक्राफ्टों का ऑफर भारत के सामने है, जिनमें रशिया की तरफ़ से दो एयरक्राफ्टों का ऑफर रखा गया है और दोस्तों ये दो एयरक्राफ्ट असल में मिकोयान कॉर्पोरेशन की तरफ़ से निर्माण किया हुआ दो इंजन वाले मीडियम वेट कैटेगरी के मिग थर्टी और यूनाइटेड एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन की तरफ़ से निर्माण किया हुआ दो इंजन वाले हैवी वेट कैटेगरी के सुखोई एस थर्टी फाइव है, जबकि इसके अलावा यूरोप से भी तीन एयरक्राफ्टों का ऑफर हुआ है, जिनमें स्वीडन की तरफ़ से अपने सिंगल इंजन के लाइट वेट ग्राइफिन एयरक्राफ्टों का ऑफर यहाँ पे भारत के सामने रखा गया है। तो वहीं पे यूरोपियन कंसोर्शियम के द्वारा अपने यूरोफाइटर टाइफून मतलब दो इंजन वाले मीडियम वेट कैटेगरी के एयरक्राफ्टों का पेशकश रखा गया है और सबसे पहला पसंद तो फ्रांस के डसॉल्ट एविएशन के राफेल एयरक्राफ्ट ही है, जो कि दो इंजन वाले मीडियम वेट कैटेगरी का एयरक्राफ्ट है। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि ये जो 114 फाइटर एयरक्राफ्टों का टेंडर है, इसे अब तक के किसी भी देश के एयरफोर्स के द्वारा जारी किया गया सबसे बड़े टेंडर के रूप में देखा जा रहा है, जिसका लागत करीब करीब 18 से 20 बिलियन तक होगा और इन्हीं कारणों की वजह से कोई भी देश इस टेंडर को अपने हाथ से जाने देना नहीं चाहता है। और शायद यही एक बड़ा कारण है जिसके वजह से बोइंग कंपनी भी किसी भी तरीके का रिस्क लेना नहीं चाहता है और अमेरिका भी किसी भी तरीके का कोई रिस्क लेना नहीं चाहता है। और अब तक अगर देखा जाए तो अमेरिका की तरफ़ से किसी भी देश के फाइटर एयरक्राफ्ट के टेंडर में इस तरीके से अपने एयरक्राफ्टों का ऑफर नहीं रखा गया और इस तरीके से टेंडर को जीतने के लिए प्रयास नहीं किया गया है। अब दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे अमेरिका भारत के टेंडर को जीतने के लिए लगातार प्रयास कर रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ़ इंडियन एयरफोर्स अपने मॉडर्नाइजेशन को लेकर जो इंडिजीनियस एयरक्राफ्टों का प्लान बना रहा है, वो प्लान भी लगातार दिन ब दिन स्ट्रॉन्ग होते जा रहा है। दोस्तों, मैं यहाँ पे जिन स्वदेशी एयरक्राफ्टों का बात कर रहा हूँ, उनमें सबसे प्रमुख और सबसे महत्वपूर्ण है एएमसीए मतलब एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, जिसे कि फिफ्थ जनरेशन का एयरक्राफ्ट भी कहा जाता है। और आप लोगों को पता ही होगा कि कुछ ही समय पहले कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी की तरफ़ से इन एयरक्राफ्टों को निर्माण करने को लेकर अनुमति दिया जा चुका है और इस अनुमति को इन एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट का one of the crucial step के रूप में भी देखा जा रहा है। और दोस्तों, अब रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि एएमसीए एयरक्राफ्टों को डीआरडीओ के तरफ़ से एएमसीए एयरक्राफ्टों के स्टेल्थ प्रोफ़ाइल को और इंक्रीज करने को लेकर तैयारी किया जा रहा है और डीआरडीओ इन एयरक्राफ्टों में ultra wide band absorbent screen को लगाएगा मतलब एक तरीके के ऐसे कोटिंग का इस्तेमाल करेगा जो कि दुश्मन के रडार से निकलने वाले फ्रीक्वेंसीज को एब्जॉर्ब कर लेगा और एयरक्राफ्टों को लगभग लगभग अदृश्य बना देगा। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि एएमसीए एयरक्राफ्टों को भारत के द्वारा एक फिफ्थ जनरेशन के स्टेल्थ एयरक्राफ्ट के रूप में बनाया जा रहा है। मतलब इन एयरक्राफ्टों को ऑलरेडी इस तरीके से डिज़ाइन किया जा रहा है कि इसके रडार क्रॉस सेक्शन कम से कम हो। ऊपर से डीआरडीओ के ये जो ultra wide band radar observance screen है, इसे अगर इन एयरक्राफ्टों में लगाया जाता है तो नो डाउट इन एयरक्राफ्टों को एक एडवांस टेक्नोलॉजिकल बेनिफिट मिलेगा। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि डीआरडीओ के ये जो टेक्नोलॉजी है, ये असल में एक तरीके का ऐसे मटेरियल है जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को एब्जॉर्ब कर सकता है, चाहे वो किसी भी फ्रीक्वेंसी का हो। इवन ये मॉडर्न रडार से निकलने वाले वेवलेंथ तक को एब्जॉर्ब करने में सक्षम है और इससे असल में रडारों के लिए जो चैलेंज है वो बढ़ेगा और इन एयरक्राफ्टों को बैटलफील्ड में एक बेनिफिट मिलेगा। अब दोस्तों, अगर एयरक्राफ्टों को रडार में ही नहीं देखा जा सकता है तो आप समझ सकते होंगे कि इन एयरक्राफ्टों को काउंटर करना दुश्मन के लिए कितना मुश्किल होगा। और ऊपर से एएमसीआई एयरक्राफ्टों को ऑलरेडी एक डिज़ाइन वाइज स्टेल्थ एयरक्राफ्ट के रूप में बनाया जा रहा है और एयरक्राफ्टों में एक आधुनिक इंजनों का भी उपयोग करने का तैयारी किया जा रहा है, जिससे कि इंजन से निकलने वाले हीट सिग्नेचर भी कम से कम हो ताकि एयरक्राफ्टों को किसी भी तरीके से डिटेक्ट ना किया जा सके। हालाँकि इसके अलावा इन एयरक्राफ्टों में और भी कई तरीके के ऐसे टेक्नोलॉजीज़ का उपयोग किया जाना है जो कि एयरक्राफ्टों को और अधिक स्टेल्थी बनाएगा। और ऐसा रडार एब्जॉर्बेंट स्क्रीन के साथ इन एयरक्राफ्टों को अभी से ही एक नेक्स्ट जनरेशन मतलब सिक्स जनरेशन के एयरक्राफ्टों के रूप में देखा जा रहा है। हालाँकि कई सारे वरिष्ठ अधिकारियों की तरफ़ से यह साफ़ किया गया है कि एएमसीआई एयरक्राफ्टों को असल में फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट विद सिक्स जनरेशन के टेक्नोलॉजी के तहत बनाया जा रहा है। मतलब आप इसे फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्टों से आगे मान सकते हैं। हालाँकि यह सिक्स जनरेशन के एयरक्राफ्टों के जैसा शायद ना हो, पर सिक्स जनरेशन के एयरक्राफ्टों से शायद ज़्यादा कुछ कम भी ना हो। वहीं पे आप लोगों को यह भी बता दूँ कि कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी की तरफ़ से इन एयरक्राफ्टों को लेकर अप्रूवल देने के बाद आशा किया जा रहा है इसकी सितंबर महीने तक एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों के निर्माण के काम को शुरू कर दिया जाएगा और अगर ऐसा होता है तो साल 2027 के अंत तक एयरक्राफ्टों को रोल आउट किया जाएगा और साल 2028 तक इन एयरक्राफ्टों के फ़र्स्ट फ़्लाइट को अंजाम दिया जाएगा। और दोस्तों, इसके बाद शायद दो से तीन साल तक इन एयरक्राफ्टों के टेस्टिंग को अंजाम दिया जाए, फिर एयरक्राफ्टों के लिमिटेड सीरीज़ प्रोडक्शन को शुरू किया जाए। और अगर ऐसा होता है तो आशा किया जा रहा है कि अगले दशक के पहले हिस्से में ही इन एयरक्राफ्टों को इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में ऑपरेशनली शामिल किया जा सकेगा। तो वहीं पे इंडियन एयरफोर्स की तरफ़ से इन एयरक्राफ्टों को लेकर अपने कमिटमेंट भी किया जा चुका है। और रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन एयरफोर्स की तरफ़ से कम से कम इनिशियली 140 ऐसे एयरक्राफ्ट मतलब सात स्क्वाड्रन ऐसे एयरक्राफ्ट को खरीदा जाएगा, जिनमें दो squadron AMCA mark one aircraft मतलब एफ़ फोर वन फोर इंजनों से लैस एयरक्राफ्ट होगा, जबकि बाकी के पाँच squadron AMCA mark two advance aircraft होगा, जो कि स्वदेशी 110 से 120 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों से लैस होगा। हालाँकि कुछ एक्सपर्टों का यह भी मानना है कि ये तो केवल मात्र इंडियन एयरफोर्स के इनिशियल ऑर्डर होगा और एयरक्राफ्ट बनने के बाद कम से कम 200 से 250 ऐसे एयरक्राफ्ट इंडियन एयरफोर्स की तरफ़ से अवश्य खरीदा जाएगा। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि इंडियन एयरफोर्स की तरफ से कितने संख्या में एएमसीए एयरक्राफ्ट को खरीदने पे इंडियन एयरफोर्स के ताकत में बढ़ोतरी आ सकता है? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यही पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।